Hello friends, it's Kuldeep Singh Yadav here. तो आज बात करते हैं Peanut butter के बारे में। आपको क्या लगता है कि मुझे कभी किसी ने अप्रोच नहीं किया होगा किसी भी Peanut butter की कंपनी ने प्रमोशन करने के लिए, या फिर किसी जुए की ऐप ने नहीं करा होगा, या फिर शिलाजीत ये वो आयुर्वेदिक ब्रांड्स ने अप्रोच नहीं किया होगा? मैं क्यों प्रमोशन नहीं करता इन सब का? क्योंकि जो चीज़ मुझे best of my knowledge legit नहीं लगती उसका मैं कभी प्रमोशन नहीं करूँगा। आज बात करते हैं Peanut butter के बारे में। सबसे पहली चीज़, सारे कमर्शियल पीनट बटर्स अगर उसमें प्रिजर्वेटिव ऐड नहीं होगा, प्रिजर्वेटिव ट्रांसफैट, अगर ये दो चीज़ें जो कितनी डेडली है सबको पता है, कार्सिनोजेनिक भी है, आपको हार्ट डिजीज़, न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर्स और न जाने ऐसी कितनी कॉम्प्लिकेशंस देती है। तो सबसे पहली चीज़ उसमें ट्रांसफैट और प्रिजर्वेटिव्स मिलेंगे। अगर वो नहीं है तो दो चीज़ सबसे ज़्यादा प्रोन टू मोल्ड्स। मोल्ड्स क्या होते हैं? एक तरह का फंगस है ये जो फूड में डेवलप हो जाता है टाइम के साथ। जैसे ही आपने दो जो फूड है वो सबसे ज़्यादा जिनमें मोल्ड डेवलप होता है वो है राइस और Peanut butter. तो अगर उसमें प्रिजर्वेटिव्स एंड ट्रांसफैट वगैरह ऐड नहीं किए गए हैं तो उसमें मोल्ड डेवलप हो जाएगा। और Peanut butter में जो मोल्ड डेवलप होता है उसको बोलते हैं एफ्लाटॉक्सिन, जो कि बहुत कार्सिनोजेनिक है और आपको पता भी नहीं लगेगा कि काफ़ी टाइम से क्यों आपकी गट हेल्थ ख़राब रह रही है रेगुलरली। आप पीनट से एलर्जिक भी हो सकते हो, आपको पता नहीं लगेगा कि आपको Peanut butter दिक्कत दे रहा है। लोग क्यों खाते हैं Peanut butter? क्योंकि टेस्टी है। टेस्टी कैसे बना? अगर आपको ट्राई करना है, अगर मेरा आपको इस वीडियो का प्रूफ चाहिए तो घर पे आप एक के जी पीनट्स लेके आइए, रोस्ट कीजिए, उनको ब्लेंड करके देखिए peanut butter original natural form में कैसा दिखता है। फिर उसको आप अपने कमर्शियल Peanut butter से कंपेयर कर लीजिए। उसमें पाम ऑयल भी है, हाइड्रोजनेटेड वेज, वेजिटेबल ऑयल्स भी है, जो आपकी हार्ट हेल्थ के लिए एकदम डेडली चीज़ें हैं। फिर आप देख रहे हैं कि कितने किस किस तरह के फ्लेवर Peanut butter में आने लग रहे हैं। तो आप आर्टिफिशियल, कितना आर्टिफिशियल फ्लेवर खाओगे यार आप लोग, हर जगह फ्लेवर ही फ्लेवर, जो कि केमिकल है, सिंथेटिक चीज़ है, बिल्कुल भी हेल्दी नहीं है वो आपके लिए। जो आपके घर में आपने Peanut butter बनाया उसका टेक्सचर, कमर्शियल Peanut butter का इतना स्मूथ टेक्सचर क्यों है? क्योंकि उसमें palm oils, hydrogenated vegetable oils और केमिकल्स तक डाले जाते हैं। इन सब चीज़ों की अगर बात नहीं करी जाए, केवल एक जनरल पर्सपेक्टिव से भी देखोगे आप तो उसमें कितना एडिड शुगर है, आप न्यूट्रिशनल वैल्यू उसकी न्यूट्रिशनल फैक्ट्स की टेबल में चेक कर सकते हैं। दूसरी चीज़, Peanut butter कितना हाई इन कैलोरीज है, ना चाहते हुए भी आप चम्मच पे चम्मच, चम्मच पे चम्मच, आपको भी पता आप कितना Peanut butter दिन भर में खा जाते हैं। तो इतने सारे पॉइंट्स मैंने आपको बताए, कोई भी एक पॉइंट बता दीजिए जिससे आपको ये लगता हो कि हाँ Peanut butter सच में एक हेल्दी प्रोडक्ट है। बस आपने गूगल पे पढ़ लिया कि पीनट में mono unsaturated poly unsaturated fat होता है और किसी एक कमर्शियल ब्रांड से फंडेड स्पॉन्सर्ड आर्टिकल में लिखा है कि peanut butter is very healthy for you और कुछ इन्फ्लुएंसर्स आपको बस वीडियो बना दे रहे हैं पैसे लेके कंपनी से कि Peanut butter खाओ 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 तो आप लोग खाने लग रहे हैं। और कोई रीज़न नहीं है जो इतना peanut butter peanut butter market में हो रखा है। So for me it's a big no अगर आपको हेल्दी फैट्स लेने हैं रो फॉर्म में आप आलमंड्स पिस्ताचोस वॉलनट कैश्यूज ये सारी चीज़ें रो फॉर्म में आप खाइए। फ़िश घी एनिमल फैट्स रो फॉर्म में आपने मिल्क लिया कुकिंग में आपने कोकोनट ऑयल यूज़ किया, ये सारे हेल्दी फैट्स के ऑप्शंस है जो आप यूज़ कर सकते हैं। तो इस वीडियो के बाद आप काफ़ी समझ गए होंगे कि आपको Peanut butter खाना चाहिए या नहीं। मेरी तरफ़ से नो है। अगर आपको स्टिल खाना है तो बिल्कुल आप खाते रहिए। Thank you.